Hello everyone, my name is Gaurav, welcome to WsCube Tech. WsCube Tech में आपका स्वागत है। आज के इस पर्टिकुलर वीडियो लेक्चर्स के अंदर हम Application Manager को समझने वाले हैं। देखिए, इसके लास्ट वाले वीडियो लेक्चर्स के अंदर हमने Intouch scada software के बारे में डिस्कस किया था और इसके तीन मेजर प्रोग्राम के बारे में डिस्कस किया था, जिसके अंदर हमारे पास Application Manager था, हमारे पास विंडो व्यूअर था, विंडो मेकर्स था। ये तीनों हमारे पास प्रोग्राम थे। इन तीनों प्रोग्राम को हम वन बाय वन समझने वाले हैं और इसके अंदर स्काडा कैसे डिजाइन किया जा सकता है वो सारी चीजें देखने वाले हैं। आज के इस वीडियो लेक्चर्स के अंदर हम Application Manager को समझेंगे और किस तरह से हम न्यू एप्लीकेशंस को क्रिएट कर सकते हैं वो यहाँ पर देखने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं यहाँ पर। तो मैं आपको यहाँ पर इसके स्काडा जब आप यहाँ पर इंस्टॉल करेंगे फर्स्ट टाइम तो आपको कुछ इस तरह का आइकन्स देखने को मिलेगा, जहां पे यदि आप इंस्टॉल कर रहे हैं वहां पे आपको इस तरह का आइकन देखने को मिलेगा। उसके बाद आप जैसे ही स्टार्ट करेंगे तो आपके पास जो फर्स्ट आपको विंडो देखने को मिलेगी वो आपके पास क्या होगी, Application Manager की होगी। क्लियर? इस Application Manager के अंदर आपके पास जितनी भी एप्लीकेशंस क्रिएट है, यस, आपने किसी कंपनी के लिए बना रखी है पहले से, या फिर मैं बात करूं यदि आप किसी कंपनी के लिए बना रहे हैं तो वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। क्लियर? इसके अंदर आपके पास डेमो एप्लीकेशंस भी देखने को मिलेगी यदि आप यहाँ पर फर्स्टली इंस्टॉल कर रहे हैं इसको तो, तो यहाँ पे डेमो एप्लीकेशंस भी देखने को मिल सकती है, जिसके थ्रू आप यहाँ पर समझ सकते हैं कि किस तरह से स्काडा डिजाइन की जा सकती है। देखिए, बात करें यहाँ पर Application Manager के अंदर, तो Application Manager के अंदर हमें यहाँ पे एप्लीकेशंस के नेम देखने को मिलते हैं, प्लस इसके साथ साथ हमें यहाँ पे कौन सा पाथ दिया है उस एप्लीकेशन से रिलेटेड वो सारे पाथ देखने को मिल जाएंगे। यस, जैसे कि मैंने यहाँ पे बात कर रहा हूँ, यहाँ पे देखिए मैंने एक प्लांट बनाया है, उस प्लांट से रिलेटेड मैंने एक स्काडा डिजाइन किया था तो वो आपको यहाँ पे देखने को मिला है। प्लस वो मैंने कौन सी ड्राइव के अंदर सेव कर रखा है वो भी मुझे देखने को मिलेगा, उसका रेजोल्यूशन कितना है वो मुझे देखने को मिल रहा है, वर्जन कौन सा है यहाँ पर देखने को मिल रहा है। जस्ट लाइक आप यहाँ पर विंडो 10 में बना रहे हैं तो आपका वर्जन देखने को मिलेगा। स्टैंड अलोन से जो एप्लीकेशन की जो आपके पास यहाँ पे फॉर्मेट है वो स्टैंड अलोन है। यस, बात करें यहाँ पे एप्लीकेशन वर्जन आपको देखने को मिलेगा, मॉडिफाइड डेट देखने को मिलेगी और उसके रिलेटेड आपने कोई डिस्क्रिप्शन लिख रहा है तो वो सारी देखने को मिलेगी। देखिए Application Manager को जरा समझते हैं यहाँ पर हमें कौन कौन से आइकन्स देखने को मिलते हैं। पहले मैं बात करूं यहाँ पे फाइल आइकन्स के अंदर। फाइल आइकन्स के अंदर आप यहाँ पे कोई भी न्यू एप्लीकेशन क्रिएट कर सकते हैं। यस, यहाँ पे आप window maker, window viewer, DB loads, DB dumps, ये सारी चीजें आप कर सकते हैं। देखिए बात करूं यहाँ पर तो ये सारे आइकन्स आपको नीचे भी देखने को मिल जाएंगे। जस्ट लाइक देखिए आपके पास पहले न्यू आइकन्स है। देखिए मैं किसी एक प्लांट को सिलेक्ट कर लेता हूँ। जस्ट लाइक मैंने यहाँ पे एक एप्लीकेशन को सिलेक्ट कर रखा है। सेलेक्ट करने के बाद यदि आप कोई न्यू एप्लीकेशन क्रिएट करना चाहते हैं, जस्ट लाइक मैंने यहाँ पे बात की तो अभी हमारे पास ऑलरेडी पहले से क्रिएटेड कुछ है आपके पास यहाँ पर आपके पास एप्लीकेशंस। यदि कोई और न्यू एप्लीकेशन क्रिएट करना चाहेंगे तो यहाँ पे आप क्रिएट कर सकते हैं न्यू के अपन क्लिक करके। उसके बाद आपको विंडो मेकर देखने को मिलेगा। वैसे विंडो मेकर्स के अंदर आप क्या करते हैं, आपका जो स्काडा है वो आप यहाँ पे क्या करते हैं, डिजाइन करते हैं। जैसे किसी कंपनी के लिए हो गया, या फिर किसी इंडस्ट्रीज के लिए हो गया, या फिर किसी प्लांट के लिए आप करना चाहते हैं तो वो सारा हो गया। यदि आप उसके अंदर डिजाइन करना चाह रहे हैं कुछ अपनी चीजें तो आप डिजाइन कर सकते हैं। यदि आपकी कंपनी ने किसी डिजाइन कर रखा है और उसके अंदर कुछ मॉडिफाई करना चाहते हैं, यस, या फिर कुछ चेंजेस करना चाहते हैं तो वो सारी चीजें आप यहाँ पे देख सकते हैं।
या फिर आप बात करें यहाँ पर तो उसका आगे है विंडो व्यूअर। इसके अंदर क्या होता है कि आपके बनाया हुआ जो भी स्काडा है आप उसे यहाँ पर व्यू कर सकते हैं, मतलब उसके अंदर आपके पास किस तरह से वर्किंग चल रही है, yes log in log out page हो गया आपके पास, ये सारी चीजें आपको वहां पे देखने को मिल जाएगी। क्लियर। उसके बाद बात करें यहाँ पे देखिए डीबी लोड्स हैं और यहाँ पे डीबी डम्प्स हैं। देखिए इसके बारे में हम एक पर्टिकुलर वीडियो के अंदर बात करेंगे डीबी लोड और डीबी डम्प्स के बारे में। बेसिकली आपके पास क्या है कि आपके पास कोई दूसरी आप यहाँ पे प्रोजेक्ट फाइल को इंपोर्ट करते हैं, जैसे दूसरा कोई एप्लीकेशन है, यस, इसी intouch scada का आपने क्या किया, दूसरा कोई आपके पास स्काडा से आपके पास है, यदि आप उसके अंदर अपलोड करते हैं तो उसके रिलेटेड आपके पास जो टैग नेम होता है वो टैग नेम किस तरह से आप यहाँ पर अपनी जो फाइल बना रहे हैं नई फाइल में उसके अंदर किस तरह से ला सकते हैं, प्लस उसके अंदर से किस तरह से एक्सपोर्ट कर सकते हैं किसी और प्रोग्राम के अंदर, ये सारी चीजें यूज कर सकती हैं। देखिए टैग नेम क्या होता है इसके बारे में हम एक पर्टिकुलर वीडियो के अंदर समझेंगे कि टैग नेम क्या होता है और टैग नेम हमारे लिए क्यों जरूरी है। यस, और जब हम टैग नेम को समझेंगे तब उसके बाद में हम डीबी लंप और डीबी लोड को भी समझेंगे, जिसकी वजह से हम क्या कर सकते हैं कि जब हमारे पास दो स्काडा प्लांट बन जाएंगे तो उसके अंदर से हम किस तरह से इंटरचेंज कर सकते हैं हमारे टैग नेम को, वो सारी चीजें यहाँ पे वर्क करेगी। क्लियर। उसके बाद हमारे पास डिलीट ऑप्शन है। यदि आपने कोई यहाँ पर अपना एप्लीकेशन बनाया, उस एप्लीकेशन को आप यहाँ पर डिलीट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे डायरेक्टली डिलीट भी कर सकते हैं या कंट्रोल डी दबा के भी आप डिलीट कर सकते हैं। उसके बाद आपके पास अरेंजमेंट है। यदि आप यहाँ पर बहुत सारे स्काडा डिजाइन किए हैं उसमें से आपको कोई यहाँ पे अरेंजमेंट करना है तो आप अरेंजमेंट कर सकते हैं। उसके बाद बात करें यहाँ पर तो आपके पास देखिए नोड प्रॉपर्टीज है। यदि आप नोड प्रॉपर्टीज के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके पास जो एप्लीकेशन है आपके पास उससे रिलेटेड आपको कोई प्रॉपर्टी चेंज करनी है तो वो आप यहाँ पे प्रॉपर्टी चेंज कर सकते हैं। उसके रेवोल्यूशन हो गए आपके पास यहाँ पर, उसके अलावा और कोई नेटवर्क सिस्टम हो गया। उसके बाद यदि आपके पास बहुत सारा कोई स्काडा बना हुआ है, उस स्काडा के अंदर मैं बात करूँ कोई आपको एक पर्टिकुलर स्काडा कोई सर्च करना है, यस, जैसे कि मेरे पास प्लांट हो गया, अभी मेरे पास तीन चार स्काडा है, लेकिन यदि मैं यहाँ पे बहुत सारे स्काडा डिजाइन करता हूँ एक साथ और मुझे उसमें से कोई पर्टिकुलर प्लांट को ही सर्च करना है तो आप सर्च करके बेसिकली उसे निकाल सकते हैं। उसके बाद आपके पास बात करें, ये आपके पास इंटरनेट सर्विसेज से है, आप इंटरनेट सर्विसेज से आप यहाँ पे कर सकते हैं, कोई भी प्लांट डिजाइन कर सकते हैं या फिर कोई आपको इंपोर्ट एक्सपोर्ट करना है तो वो सारी चीजें कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको एप्लीकेशंस देखने को मिलती है जिसके थ्रू आप यहाँ पर अपनी एप्लीकेशंस बनाते हैं। एप्लीकेशंस का पाथ यहाँ दे सकते हैं, रिलेशंस हो गए, यहाँ पर वर्जन हो गए, सारे काम हो गए। तो अब हम देखेंगे यहाँ पर कि हम किस तरह से न्यू एप्लीकेशन को क्रिएट कर सकते हैं। मतलब हमने यहाँ पर देखिए अभी तक हमने application Manager को समझा है। इस Application Manager के अंदर हम न्यू एप्लीकेशन को क्रिएट करेंगे जिसके अंदर हम स्काडा डिजाइन करने वाले हैं। क्लियर। तो उसके लिए हमें पहले एप्लीकेशन क्रिएट करनी पड़ेगी। अब देखिए एप्लीकेशन कैसे क्रिएट करते हैं जरा उसको समझते हैं। तो हम स्काडा के अंदर आ चुके हैं। स्काडा के अंदर आने के बाद आप न्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। न्यू के ऊपर क्लिक करने के बाद सबसे पहले ये आपको ब्राउजर पाथ पूछेगा कि आपका जो स्काडा सिस्टम है आप उसे कहाँ पे अपना जो स्टोरेज है वो देना चाहते हैं। यस, जैसे आप यहाँ पे स्टोरेज के ऊपर क्लिक करेंगे, जस्ट लाइक मैं यहाँ पर आपके पास सामने ब्राउजर खोलता हूँ और ब्राउजर करके मैं यहाँ पे डेस्कटॉप बना लेता हूँ। डेस्कटॉप के ऊपर ही मैं इसको सेव करूंगा और then okay कर देता हूँ यहाँ पर।
Okay, set as a default आप लिख सकते हैं। यदि आपके पास सारी आप सिस्टम एक पर्टिकुलर फोल्डर बना के उसके अंदर सारा वर्क कर रहे हैं तो आप अपना एक फोल्डर बना के उसी के अंदर परमानेंट के लिए आप यहाँ पर सेव कर सकते हैं। बात करें यहाँ पे नेक्स्ट जैसे क्लिक करेंगे, आपसे पूछा जाएगा आप यहाँ पर कोई नेम देना चाहते हैं उससे रिलेटेड, यस, तो आप डिक्शनरी तक का नाम दे सकते हैं। जस्ट लाइक मैं यहाँ पे लिख देता हूँ डब्ल्यू एस क्यूब लिख देता हूँ। ओके, मैंने डब्ल्यू एस क्यूब रख दिया यहाँ पर इसका नाम। नेक्स्ट क्या है यहाँ पर आपके कोई एप्लीकेशन का नाम लिखना चाहते हैं तो उसका नाम लिख दीजिए। जस्ट लाइक मैंने यहाँ पे फिर से देखिए डब्ल्यू एस क्यूब रख दिया है यहाँ पर नाम, tech, W S cube tech रख दिया यहाँ पर नाम। उसके बाद बात करें अभी InTouch व्यू एप्लीकेशन रखना चाहते हैं तो क्लिक कर सकते हैं आप यहाँ पर। इससे रिलेटेड आपको यहाँ पर कोई डिस्क्रिप्शन लिखना है कि आपके प्लांट के अंदर क्या वर्किंग चल रही है, आप इससे रिलेटेड क्या वर्क करना चाहते हैं, तो वो आप यहाँ पर रख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मैं एग्जैक्टली अभी कुछ नहीं रखना वाला हूँ। यहाँ पे मैंने यहाँ पे डिस्क्रिप्शन को ब्रेक कर रखा है। यदि आप किसी प्लांट के लिए वर्क कर रहे हैं, यस, यहाँ पे बात करूँ यदि आप विंड मिल प्लांट के लिए वर्क कर रहे हैं या फिर थर्मल पावर प्लांट के लिए वर्क कर रहे हैं, या फिर मैं छोटी इंडस्ट्रीज के अंदर बात करूँ यहाँ पर, तो छोटी इंडस्ट्रीज के अंदर यदि आप शुगर इंडस्ट्रीज के अंदर वर्क कर रहे हैं, यस, तो इस तरह की इंडस्ट्रीज के अंदर आपके पास क्या होता है, पर्टिकुलर सिस्टम के लिए पर्टिकुलर स्काडा बनता है। तो उस पर्टिकुलर स्काडा के लिए आप उसके अंदर क्या प्रोग्रामिंग कर रहे हैं, यस, उसके लिए किस चीज के लिए बनाया गया है यहाँ पर, उस रिलेटेड आपको कोई भी अब आपके पास डिस्क्रिप्शन रखना है तो वो आप रख सकते हैं। क्लियर। उसके बाद जैसे आप यहाँ पे फिनिश करेंगे तो आपका जो स्काडा है वो यहाँ पे तैयार हो जाएगा, मतलब आपका जो एप्लीकेशन है वो तैयार हो जाएगा। यहाँ पे डब्ल्यू एस क्यूब के नाम से हो गया। क्लियर। आप जैसे इसको क्लिक करेंगे, यस, इसके ऊपर डबल प्रेस करने के बाद आप इसे क्लिक करेंगे तो आपका जो स्काडा है वो चलने लग जाएगा। ओके, इसके अंदर बात करें यहाँ पर तो ये आपको जो सबसे पहला दिखा है आपको बस विंडो, यस, वो आपके पास होगा विंडो मेकर। विंडो मेकर्स के अंदर क्या होता है, इसका ग्राफिक यूजर इंटरफेस का हमें क्या दिखाता है, इन सब के बारे में हम हमारे अगले वीडियो लेक्चर के अंदर देखेंगे। देखते हैं अभी यहाँ पर कि आपका जो स्काडा है, यस, उसका जो आपके पास फोल्डर है वो फोल्डर के अंदर हमें क्या क्या देखने को मिलता है। तो बेसिकली बात करें, हमने यहाँ पे डब्ल्यू एस क्यूब के नाम से रखा था, तो ये हमारे पास डब्ल्यू एस क्यूब के नाम का एक फोल्डर बन गया है, जिसके अंदर इससे रिलेटेड जितने भी आपके पास वर्क है वो सारे आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। क्लियर। इसके अंदर आप चाहें जितने आप जितने वर्क करेंगे, जितने भी टैग नेम देंगे, वो सारी चीजें देखने को मिलेगी। देखिए मैं आपको यहाँ पर एक एग्जांपल दिखाता हूँ जिसके थ्रू मैं आप समझ पाएंगे कि इसके अंदर और कौन कौन सी चीजें आप यहाँ पर रख सकते हैं और कौन कौन सी चीजें आपको देखने को मिलती है। तो मैं आपको सी ड्राइव के अंदर मेरा एक स्काडा डिजाइन कर रखा है, मैं आपको वो दिखाता हूँ जिसके थ्रू आप देख पाएंगे कि उसके अंदर कौन कौन से टैग नेम्स है वगैरह सब आप यूज कर सकते हैं। तो जैसे ही मैंने यहाँ पे स्काडा के ऊपर क्लिक किया, देखिए आप यहाँ पर मैं आपको अपना प्लान दिखा देता हूँ। तो इसके अंदर देखिए आपके पास बहुत सारी प्रोग्राम फाइल्स बनती रहेगी। इसके साथ बात करें आपके पास तो यहाँ पर आपके पास और भी प्रोग्राम जो भी आप यहाँ पर आप डायरेक्टली यूज कर रहे हैं, कोई पासवर्ड वगैरह यूज कर रहे हैं, आपके पास लॉगिन पासवर्ड वगैरह बनाना है, तो वो सारी चीजें देखने को मिलेगी। तो ये सारी चीजें आपको क्या करनी पड़ेगी, Application Manager के अंदर ऑटोमेटिकली क्रिएट हो जाएगी। क्लियर। तो I think I hope so clear समझ में आ चुका होगा कि किस तरह से Application Manager काम करता है, Application Manager के अंदर आप किस तरह से न्यू एप्लीकेशन को क्रिएट कर सकते हैं। क्लियर, आई थिंक क्लियर हो गया होगा। तो अब हम मिलेंगे हमारे अगले वीडियो लेक्चर्स के अंदर, जहां पर हम विंडो मेकर के अंदर इसके जो ग्राफिकल यूजर इंटरफेस है उसको जरा समझेंगे कि किस तरह से उसके ऊपर वर्क किया जा सकता है, उसके अंदर कैसे हम न्यू प्रोग्राम को क्रिएट कर सकते हैं, उसके अंदर किस तरह से स्काडा बनाया जा सकता है, ये सारी चीजें देखने वाले हैं। क्लियर? तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो लेक्चर के साथ, तब तक आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for watching this video.